ये वो सक्षियत है जिनके लिए कहा जा सकता है कि जो लोग संगर्षों में पलते जा रहे हैं, वही दुनिया बदलते जा रहे हैं, जैन देश्मुग जी, जो अपने क्लास लेते वक्त अपने जो बच्चे हैं जिन्हें पढ़ाते हैं, उनको ये कह रहे थे कि सफर में पश्वारियां हैं बहुत, लबों पर तरन्नुम, सजा कर चलो, ये जुकने की आदत बुला कर चलो, जो मेरे साथ हो, तो सर उठा कर चलो, जो मेरे साथ हो, तो सर उठा कर चलो, जिन्दगी से लरती ये सक्षियत सरफ कफन बांद के निकली है, कि रंग मंच को मैं जिन्द देखेंगे नाटक आज नट समराट आलोग जी के साथ ये नाटक जो आपने किया था उसका एक वाखिया है कि जब ये नाटक शुरू हुआ था दोनों के संगरिश की दास्ता है न पुराने दोस्त मिलके इस नाटक को करने है और इस नाटक को जब करने के लिए आलोग जी के नाटक देश में नाम करेगा उसी नाटक के साथ मैं जहन जी को मंच पर पुने स्वागित करता हूँ हमारे साथ एक और सक्षियत आज यहाँ पर है जिनका चिर परिचित चेहरा हम सब के जहन में वैसे ही बसा हुआ है जैसे जैपूर के लेंडमार्क्स बसे हुए है मैं सुनेल सिना जी को मंच पर आमंतृत कर रहा हूँ पढ़ने के दोरान से लेके सुनेल जीसे बहुत लगाव रहा है हमारा आपने कई फिल्मों में सुनेल को देखा होगा सुनेल माचिस से लेके रोदाली तेक, गुलजार साहब के एनेक प्रोडक्शन्स में आप नज़र आए हैं मिर्जा गालिप में आप बहुत ही शांदार रोल में थे उसके अलावा आपने एकजिट में नादीरा जी के साथ बहुत सारे रोल किये हैं मुझे भी सौभा के मिला कि मैंने प्रत्वी तीयेटर में आपके नाटक देखे हैं और बड़ा आनन्द आता है जब भी मैं सुनील भाई के साथ कुछ काम करता हूँ या सुनील भाई को काम करते हुए देखता हूँ, बड़ा मज़ा आता है सुनील जी भी पता रहे थे कि अभी कुछ नए नाटकों की प्रोडक्शन पर आप काम कर रहे हैं हमारी शुब काम नहीं और जैपुर में आपका स्वागत घर है आपका दूसरा एक और बात होती है कि जब भी आप कहीं ट्रेफिक के चालान में फस जाते हैं या किसी मुसीबत में होते हैं तो आपको पुलिस वाले याद आते हैं और जब पुलिस वाले के पास हम फस जाते हैं तो पुलिस वाले सबसे पहले हम से पूछते हैं क्या नाटक है लेकिन अगर कोई पुलिस वाला नाटक करने लगे तो वास्ताव में ये काम सौरब श्रीवास्ताव साहब ही कर सकते हैं तो मैं मंच पर आमंत्रित कर रहा हूँ IPS सौरब श्रीवास्ताव साहब को और नाटक से जुड़ने के बाद बहतरीन निर्देशक, बहतरीन अभिनेता इनके व्यक्तित्वमी बदलाव आ गया ये भी बता रहे थे कि परसनालिटी बदल गई तो मैंने बड़ा गौर से देखा तो मूचों पर आद फेरते वे बोले ये मूचे उसी नाटक की देन है टैनिस के बड़े अच्छे घिलाडी है बहुमुखी प्रतिभा के धनी है कई नाटकों का निर्देशन आपने किया है मायने गंभीर होने के आपका नाटक अभी साथ तरीक को यहाँ पर हुआ है और जैपुर ने बहुत दिलो जान से उस नाटक को सराहा है हम अब इन तीनों से बातचीत करने के लिए जिस सक्षियत को बुला रहे हैं वो सक्षियत आपको अक्सर यहाँ वहाँ धीर गंभीर मुद्रा में मुस्कुराती वे नजर आती है और इस जैरंगम की मजबूत कड़ी के रूप में दीपक गेरा जी को मैं मंच पर आमंत्रित कर रहा हूँ जो ने केवल पेशे से इंजिनियर है तबियत के कलाकार है दिल से लिखते हैं दिल के राइटर है और कम लिखते हैं लेकिन जब भी लिखते हैं इन्हें पढ़ने का मन करता है और जब ये बोलते हैं तो इन्हें सुनने का मन करता है ऐसे दीपक जी को मैं मंच की कमान सोप रहा हूँ मुझे हेमन्त आशारियो के जाज़त दीजी और मंच दीपक गेरा भाई साब क्या है थैंक्यू हेमन पैनल बहुत सुद्रड है और विशे जो रंग समवात की टीम ने रखा है अब वो वैसे तो विशे ऐसे लगता है जैसे किसी डिवेट को अंजाम देने वाला है कि थीएटर किसका नाटक किसका निर्देशक का या अभीनेता का तो चलो थोड़ी डिवेट भी हो जाएगी तो आनन्द आएगा और किसी निश्कर्ष पर पहुच जाएगे तो भी आनन्द आएगा वैसे मैंने ऐसे फौरी तोर पे एक बात को बहुत बार सुना है कि सबसे पहले नाटक का एक पिता होता है लेखक लेखक नाटक लिखता है और नाटक बाजार में आता है या स्क्रिप्ट की तोर पे उसके पास रहता है पर वो उसका पहला पिता होता है जब वो नाटक ट्रेवल करता हुआ एक निर्देशक में हात में आता है तो नाटक निर्देशक का हो जाता है और निर्जेशक उसका दूसरा पिता वरता है निर्जेशक अपनी सारे टेलेंट के साथ सारी टीम के साथ उस नाटक को तयार करता है और एक्टर्स को सौप देता है फिर उसका मंचन होता है तो शायद तीसरे पिता उसके एक्टर्स वन जाते हैं अब एक्टर्स और डारेक् प्रशुमा कि वो कौन सी कडिया और वो कौन सी कौन सा समय होता है जब एक लेखक का लिखावा नाटक एक निर्देशक का हो जाता है कैसे हो जाता है वो क्या प्रक्रिया है हम हुआ है मैं बादचीज शुरू करता हूं अपने की नटकों से मैं भारत मोहन भोपाल में एक रंगमंडल हुआ करता था जो अपबंद हो गया है वहां में दस साल था और प्रोपेशनल आक्टर था वहां रहते रहते मैंने घुपाल शेयर के साथ अपना एक ग्रुप बना के प्रेडिरेक्ट करने लगा था जैसे कहा दीबग जीने की लिखक सबसे इंपॉर्टन्ट है या लिखक कह ले या वो सूत्र कह ले या वो कथा कह ले कहानी कह ले जिससे नाटक बना क्योंकि मनुष्य की प्रकृति है प्रकृति है कि अपने आपको एक्स्प्रेस करने के वो पेंटिंग में करता है वो स्कल्प्चर में करता है वो कविता में करता है वो बन्यास में करता है और यह सारे का समावेद या सब कुछ मिलकर नाटक बनता है मेरे मायने से, मेरी समझ से जितना मैंने काम किया है कि नाटक की स्क्रिप्ट आने के बाद चाहे वो नाटक कार जिंदा हो, चाहे मरा हो नाटक की स्क्रिप्ट आने के बाद निधिशक अपने दिर्श्टी कौन से उस नाटक को देखता है जैसे सिनमा में अभिनेता चुना जाता है बहुत कमर्शल सिनमा की बात करें तो अभिताब बच्चन आज ज्यादा विकाओ है इसलिए वो विक रहे हैं या आजय देवगन या रित्विक रोशन या और कुछ मानने वैसी ठीटर में भी डिरेक्टर चुनता है अपनी कथा के कि मखें छिल और जूता है तो जैसे अभीनेता को तुमता है युक है तो जैसे मैंने दो प 민주 किये दू बड़े प्ले की है इक निदुटर जो है जिसमें मैंने नी अलोग चेटर जी को चुना जब्दी को मेरे साथ काम करें जैसे नडर्सम्राट जो मुझे करना था नट सम्राट अंदुस्तान के मराठी का प्ले है और बहुत मना अपने माना जाता है अक्टर का प्ले कहते हैं और हिंदी में जहां तक मेरी समझ है बहुत छोटा सा एक पूर्शन नेशनल स्क्लाब ड्रामा ने किया था और पूरे रूप से एक नाटक के रूप में हुआ नहीं था मेरे मन में बहुत दिनों से इच्छा थी और इनाटक करना चाहिए तो फिर मैंने अभिनेता चुना को चुना अलोग चटर जी मैं इस बात की और जा रहा हूं दीरे दीरे कि अभिनेता बहुत इंपॉर्टन है क्योंकि नाटक जब आप पढ़ते हैं एक निदेशक के रूप में जब आप नाटक पढ़ते हैं तो नाटक पढ़ते हुए आपको उसके चरित्रों से कौन सा अभिनेता कर सकता है यह आप आपको समझ में आने लगता है चूंकि आप एक शहर में करते हैं काम यदि एक शहर से जाके दूसरी जगह चले जाते हैं जैसे मैं आधे अधूरे से अपना उधारन लूँ तो मत्वदेश नाट्य विद्धैले के लिए मैंने यह प्ले किया था वहां 24 विद्यारती थे औ बारा बारा लोग उपरूब्ही मैंने सावित्री जुनेजा जगमोहण वोग हिसजुना में आक्टर अरे थे अच्छे अक्टर्स थे और इसमें मैंने अपने लिए सावित्री चुने, इस सावित्री कोन करेगी, इसलिए मैंना मानना ही है, कि अभिनेता मुझे लगता है बहुत इंपोर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारा निदेशक करने के बाद, अभिनेता अपने अभिने से उस चरित्र के साथ, वो न्याय करते हुए, न्याय आप नाटक देखेंगे तो जिनों ने नाटक पढ़ा है उसलिए पह को बहुत जाणा करता को उसमार्य पहुत जाणा इसली मेरा यह मानना है कि यह भ५ ही लोग कहते हैं दुनिया में बहुत ही बहुत है ना मुझे कहानी की जरुरत है फिर में मैं नाटक करता हूं तो उसके इसाब से निदेशक होगा निदेशक का प्ले हो गया और मैं मानता हूं निदेशक का प्ले साथ बज़े के पहले तक होता है साथ वजे जैसी तीसरी गंटी बशचती है और नाटक शुरू होता है तो नाटक अभिनेता का हो जाता है क्योंकि अभिनेता उस विचार को जो नीदेशक दिखाना चाहता है बताना चाहता है उसको कैरी करते हुए ओडियसस पहुंचाता है यह बिल्कुल ऐसनल बात है कि द सिंपोजियम किया था एक्टर्स इन विनिशिंग पॉइंट कि ऐसा लगता है मैं भी उसमें था लोग भी था तो मुझे लगा कि यह किस तरह की बहस कर रहा है क्योंकि आप भरत्पुनी से आप देख रहे हैं भरत्पुनी से हमारा नाट्य शास्त्र है वहां से आज तक का हि सबत्कार बंगाली ओ माराठी ओ उसमें अभी नहेंता सबसे खड़ी है मराठी के नाटक अभी थी अभी शास्वुक की नाम से जाने जाते हैं बहुत कम बहुत कम निदेशुकूं के नाम से जाने जाते हैं मंगाली में शम्मू मित्रा थे वो उनके नाम से लोग नाटक देखने जाते हैं श्राम लागू के नाम से नाटक देखने जाते हैं परेश रावल के नाम से नाटक देखने जाते हैं नाटक का नाम भी उनको नहीं मालूम होता है डिरेक्टर को उने हो तो मालूम ही नहीं होता है अधिके अभी भी छीटर में खास्तार से डॉमिनेटिंग एक्टर ही है और यह मेरा मन अभी है जैसे मैं अपने नाटकों से उधारेंट दे रहा था इसलिए मैं कहला है कि जब आप किसी नाटक को चुनने के बाद एक अभीनेता को चुनते हैं तो अभीनेता ही एक ऐसी जर्नी वो तै करता है निदेशा के थ्रू जो ऑडियंस तक या दर्शुकों तक वो बात पहुंचाता है और मुझे लगता कि यह नाटक शास्ते जनोंने पढ़ा है यह उसमें लिखा हुआ है या सुना ओगा आपने कि अभीनेता के लिए उससे का उन्होंने का यह भाव भी नहीं होना चाहिए बाल भी नहीं होना चाह वह मुझे मुझे लगती है चाहे वो किसी भी तरह का नाठा को चाहे ब्रेक्त का नाठा को चाहे बहुत इस्टीट प्ले उसमें अभीनेता बहुत इप्मोटेंट है तो बात शुरू करने के ने मैंने बात शुरू की है फिर आगे बढ़ते हैं तो आप ने उसकडी को ये इतना सशक्त है कि मैं रोकता हूं आजकल सिनेमा एक्टरों का भी है आधेक्टर बहुत उन्हें डिरिक्टर धुने डिरेक्टर हैं अब ही इस मोई तो पहले हो देखते कि अक्टर को शक्ता आप सुभाज गई के नाम से लोग फिल्म देखने नहीं जाते हैं अक्टर के नाम से फिल्म लेकिन ब्रॉड ली दब मेजर्टी लिप प्लेडर और नेम आफ डिरेक्टर्स एंड राइटर्स की इसका प्ले यह हिंदी का दुर्भाग्य है सीरियस्ली हिंदी का दुर्भाग्य मैं तो किसी ड्रामा स्कूल में पढ़ा नहीं हूं वह बहुत अनपड़ के सुपकाद्वी हूं गवारू हूं चुकि मैं सिनमा में प्रोडक्शन डिजाइन का काम करता हूं इसलिए मैं थोड़ा लाव लजमा आपको मेरे को दिकरा होग ब्लुड कलर का शट्ठ ब्लुड कलर का ये तो मैं वो रंग और रूप कही खाता हूं इसलिए रूप बनाया मैं ने पर हिंदी रंगमज का दुर्भाग्य है कि वो अभिनेताओं के नाम से नहीं जाना जाता है एक दूसरी बात ये है कि हिंदी रंगमंज के लोगों ने सोच लिया कि सारा कुछ रंकर्व दिल्ली से पोशित होगा और दिल्ली में ही होगा और दिल्ली ही डॉमिनेट करेगी यह मैं बिल्कुल नहीं मानता क्योंकि एक संस्थान है उसमें कोई इशु नहीं है संस्थान होते हैं पूरोग इंटार हर बार बड़ा अक्टर ही पैदा करेगा यह वो सोच के चलते हैं और गदेवना कैसा ह white आप एक पीडी के बाद आप गिन लेजी दस्यों साल हो गए ना कोई डिरेक्टर निकला ना डिजाइनर निकला और जो निकले हैं जो हैं उस एक चौरा यदि आप दिल्ली कभी गए होंगे और एनस्जी आपने देखा होगा तो एक गोल चौरा है उसके साथ रास्ते हैं वो उसी साथ में इस्ट्रगल है उनका उसी साथ में वो अपना भजन करते हैं एक दूसरे के लिए तुने अच्छा किया मैंने भी बहुत अच्छा किया उसने खराब किया और हम कर रहे हैं तो पुरा देश का रंकर हम बदल देंगे गलत यह सरा सर गलत क्यों एक छोटे से गह अपने के बाद जब उनको पता चला कि चल लेनी राउत नाचा जो भी चतीजगड़ की फोक कला हैं उन्होंने इडॉफ्ट करके फिर अपना एक प्रोसेस तैयार मैं यह नहीं कहता हूं मैं नकारता भी नहीं हूं एनसजी को क्योंकि कारण जी मेरे गुरूर हैं और हो सार new directors को कौनको पढ़ाने आहें हमने उनके साथ काम किया हम पूरे देश के बड़े रंकरभियों के साथ और डिर्क्टरों के साथ पर नहीं मानता हूं कि कहीं नख कहीं उनका भी ये हिस्सण है कि हिंदी में actor के नाम से theater नहीं जाना जाता है तैंक ईसकार बहूं सिचुर्ट कि क्या Absolute Terms में भी हम कह सकते हैं सर कि ये बात है कि रंगमंच अभिनेता का ही है सबसे पहले तो मैं विशह से परे एक बात कहना चाहूँगा शेयर करना चाहूँगा आप लोगों के साथ मैं यहां इत्फाक से और मैं इसमें आपकी दाद देना चाहता हूँ आपकी इमानदारी और साथ को इगी कि जब आपने मुझे फोन किया तो उन्होंने बताया कि आलोक आने वाले थे उनकी फ्लाइट लेट हो गई है तो अब एक एक एक्टर चाहिए जो बोले तो आप क्या आ सकते हैं तो मैं उस तैयारी से नहीं आया पहली बात अब आजाते हैं विशेपर सर पर हम भी आपकी दाद देते हैं कि सर आपने इतने कम समय में निमंतरन को स्विकार किया और यहां तक आए सर यह भी एक एक एक्टर कर सकता है तैंक यू अब आते हैं विशेपर नाटक किसका तो एक नाटक है चरणदास चोड उसका मुंबई में शोग हो रहा था और जो बंदा तबला बजाता था तो नाल बजाता था वो नहीं आया मतलड लेट हो रहा था उसके चार बजे आना था और वो 6 बज़े का शो था प्रित्री पर 6 बज़े का शो और वो 5 सवा 5 तक नहीं आया और सबकी हालत ख्रापती अब नाटक कैसे होगा यानि अगर वो नहीं आता तो शायद नाटक नहीं हो पाता या होता तो पता नहीं कैसा होता तो उस वक्त लगा नाटक इसका है पिर जब अभी जैंत ने रंगमंडल की बात की तो जब 82 में रंगमंडल बनाता तो मैं क्योंकि कारण जी का स्टुडेंट था और कारण जी का बहुत स्ने था मेरे उपर तो उन्होंने मुझे रंगमंडल बुलाया कि रंगमंडल चुरू कर रहे हैं तुम आजाओ एक प्ले किया था और ने घासी राम कोटवाल अलोग भी था उसमें जैंत भी था और बाकी सारे लोग थे उसमें मैं और कारण जी हार्मनियूम लेकर के साइड में बैठते थे और म्यूजिक करते थे गाते भी थे और सब को एक्टर्स को सुर्वी देते थे कल्पना कीजिए कि वो हर्मनियूम वाला किसी दिन ना हो तो क्या होगा तो नाटक उसका क्योंकि अंग्रेजी में जो ड्रामा है वो लिट्रेचर है और जो खेटर है वो प्राक्टिकल है परिचर्चा है यहां स्क्रिप्ट में र्कट कया या किस्का नाटक करने वालों का यहां भरेजी कि देओं यहां जो लोग नाटक मुझ नाटक से जुड़े और उनका ही अगर आपका- लाईट वाला नहीं आता है शो में या लेट आता है तो आप की हालत खराब होती है ज नाटक निर्देशक का है और जो अब दीपक जी ने कहा कि यहां निर्देशक जादा जाने जाते हैं बजाए बनिस्पत के अक्टर्स के तो नाटक निर्देशक का तब जब वो ग्रांट्स के लिए अपलाई करते हैं नाटक निर्देशक का तब जब कुल परिचर्चाओं में बोलते हैं लेकिन दरसल देखा जाए तो नाटक सिर्फ और सिर्फ करने वालों का मात्या है निर्देशक का जन्म तो बहुत सालों के बाद हुआ है नाटक करने के अगर हिस्ट्री आफ थेटर देखेंगे आप तो डिरेक्टर का जन्म बहुत बाद में हुआ है पहले तो कुछ एक्टर्स मिलते थे और किसी मुद्दे पर इंप्रोवाइज करते थे और एक नाटक कर डालते थे बाद में लगा कि एक समग्र सोच के लिए एक ऐसा आदमी चाहिए जो बाहर से देख करके ये बता सके कि हम लोगों का बैलेंस बराबर है या नहीं है क्योंकि अभिनेता जो है वो अपनी सोच से अपने पात्र पर ध्यान देता है हर अभिनेता और निर्देशक जो है वो समग्र रूप में नाटक क्या कहना चाहता है उस पर काम करता है और उसको बैलेंस करता है इसलिए नाटक किसी एक की बखौती नहीं हो सकती, किसी एक की मतलब जायदाद नहीं हो सकती, कि नाटक मेरा है, जहां तक फिल्मों की बात है, बिना एक्टर के फिल्म में बनी है, बनाई जा सकती है, बिना एक्टर के नाटक नहीं हो सकता, कोई भी नाटक आज तक की इतिहा में बिना एक्टर के नहीं हो सकता आप सिर्फ सेट्स और लाइट लगा करके इंस्टॉलेशन कर सकते हैं नाटक नहीं कर सकते हैं उखिए सफना हीजितना प्रोपर्टी पर्रोपटी करने वाले मुजिक ननंको डिरेक्टर उस टीम खले लेयं जैसाएंट में मुखा है वहांगे शायो कि अध शेर्टा के को एक नैक्न है और कि इस ले नडेजा करना शूरू कर देता है और डाटर्शा बाहर चला जाता है या दॉधा कोजा लेता है ऑर अच्छा एक्टर विंग बेख़़ फड़ंग नाटक की तुम लेक्शत है लेकिन पनेंर दोसर्फ और यह gef Inn देश ऑ mai के फिल्म की शूटिंग से पहले भी बन रही होती है और फिल्म की शूटिंग के बाद भी बनती रहती है ऐसे तमाम निर्देशक हैं पुराने जिन्होंने अगर तीन घंटे की फिल्म दिखाने के लिए शूट की थी तो जो टोटल फुटेज था वो बारा घंटे का था या बी पुरी तोर पर निर्देशक का माध्यम है हां ये एक अलग दुर्भागे है फिल्म का कि हमारे हां फिल्म इंडस्ट्री में हमारे हां क्या सब जेगे पुरी दुनिया वर में स्टार्स की नाम से फिल्म बिक्ती है लेकिन वह एक वह बिजनेस की बात हुई फिल्म किसके नाम से बिखती है लेकिन फिल्म बिखना या ना बिखना अच्छी फिल्म में अभी बनती है नए नए अक्टर्स उसमें आते हैं अच्छी फिल्म में काम करते हैं लोगों को पसंद आती है और फिल्म में बिना एक्टर्स की बनती है थेंकिए सुनील जी ने बड़ी अच्छी बात बताई कि निरदेशक जो है वो बात में आया सीन में यानि कि नाटक दल रहे होंगे या दल और्गनाइज नहीं रहे होंगे अभिनेता होंगे वो अभिनेत करते होंगे उनको समन्वे किया एक कोडिनेट किया और फिर नाटक की तरह प्रस्तुत वा तो निर्देशक जो है द्रश्य में आया सर मैं सौरब जी से पूछूँगा सौरब जी तो लेखक भी है निर्देशक भी है और एक्टर भी है अब इन्होंने तीनों कमान एक साथ संबाल रखी है तो निर्देशक एक खाली समन्वेक है या नाटक में अपना क्या डालता है तो यह रोल जो है मतलब एक एक्टर का और एक डायरेक्टर का फिर यह विजए विज हैंड इन कंट्रिबूशन क्या होता है एक खाली कोडिनेटर तो नहीं होगा वो निर्देशक डालता क्या है एक्टर उसको लेता क्या है और साथ बजे वाद एक्टर अपनी स्पेस कैसे डूंडता है जब और सामने नहीं है तो यूर्ट बेस्ट पर्सन पूटेल आप तीनों रोल एक साथ निभा रहे हैं सब दीपक जी ने बातचीत की शुरुवात में ही इस विशे को ऐसा घेर दिया कि सब उसी के भीतर बोल रहे हैं इन्होंने शुरुवात इस चीज से करी की नाटक की स्क्र अब लिक जाती है लेकर लिखता है जर्टेशक उससे पर दर्शक के सामने पहुंशता है और मेरे ख्याल से फिर यह शारी बात इसी पर होने लगी कि क्या ज्यादा महतुपूर्ण है लेकान या निर्देशन या अभिनय मैं कोशिश करूँगा कि मैं अपनी समझ से मैं प्रोफेशनल थेटर वरकर तो नहीं हूँ लेकिन सनुन्यासी अस्सी से लगबग लगातार अमेच्वर थेटर कर रहा हूँ अर्ध व्यारसाइक थेटर भी किया है अर्ध व्यारसाइक उसे इसलिए कहूंगा कि उसमें हम मुफ्त में निमंतरन देके लोगों को नहीं बुलाते थे दर्शकों को टिकट बेच के बुलाते थे हम उसके उपर आजीविका नहीं चलाते थे लेकिन दर्शक पैसे दे के टिकट ले के आते थे वो थियेटर देख लेगे भारत भौन रंगमंदल के साथ हमारा उस जमाने में बहुत गहरा म्यूच्वल संबंद था हम अपने नाटक इलहबाद से कैंपस थियेटर सचिन तिवारी के साथ में काम करता था लेके वहाँ जाते थे भौपाल भारत भौन में और वहाँ के सारे नाटक हम इलहबाद मगा के फेस्टिवल्स में कराते थे है वदन और साजी महानिर्वान सकंद गोप सभी आये थे वहाँ हम अपने नाटक भी ले जाते थे मैं भी गया हूं कि वह सिर्फ इसलिए कि जो मेरा अनुभव है पर मेरा ये मानना है कि नाटक को सिर्फ दो चीजों की दरकार है एक दर्शक और दूसरा वो नाटक करमी जो उसे कर रहा है उसे आप अभी निता का नाम दे दिजी स्क्रिप्ट की दरकार जरूरी हो नहीं है बहुत सा नाटक सिर्फ आंगिक हो सकता है बहुत सा नाटक बिना शब्द के हो सकता है बहुत सा नाटक बिना स्क्रिप्ट के हो सकता है नाटक सेट डिजाइन, लाइट्स, म्यूजिक, बैक्ग्राउंड का सिनोग्रफी और शायद ज़रुवत ना पड़े तो निर्देशक भी इन सब के बगएर नाटक खेला जा सकता है लेकिन दर्शक के बगएर नाटक नहीं पूरा हो आप सुनील जी अभी मेरे बड़े पुराने मित्र हैं, इन से गाहे बगाहे जगे जगे पर थिएटर से जुड़ी हुई गतिविदियों से कहीं है, बच्चों के साथ वरक्शॉप कर रहे होते थे, कहीं और कुछ गतिविदी कर रहे थे, तब से मेरी मुलाखात है अभी ये कह रहे थे कि उस रोज वो ढोल नाल बजाने वाला नहीं आया तो समझ में आया नाटक किसका है, पर आप कलपना कीजिए, किसी ऐसे शो की, जिसमें तीस लोगों का एक थिएटर का दल अपना प्रदर्शन करने के लिए मंच पे तयार बैठा है और किसी कारण से एक भी दर्शक नाये, कोई वज़े हो सकती है, शेहर में कर्फ्यू लग गया, बाढ़ आ गई, कोई वज़े हो सकती, उस दिन की कलपना कीजिए, तो नाटक मेरा ये मानना है कि अभिनेता और दर्शक दोनों का है, यही दो उसके मूल तत्व हैं, जरूरी नहीं कि उसमें स्क्रिप्ट हो, जरूरी नहीं कि उसमें और कोई भी चीज, आखिर नाटक है क्या, आपने शुरुवात में जैन जी ने बात कहीं कि एक आदमी की, अपने आपको एक्सप्रेस करने की, अपने आपको अभिव्यक्त करने की एक इच्छा होती है, वो एक आदिम इच्छा है गुफा मानो जब था वो तब भी वो अपनी भावनाओं को और अपने अंदर की रचनातमत्त को उन पहाडियों की गुफा की दिवारों पर पत्थर से कुरेद कुरेद के चित्र बना बना के, जो भित्ती चित्र, गुफा चित्र के नाम से जाने जाते हैं, अपने आपको express करता था शिकार कर लेता था तो खुश हो के नाचता था किसी दूसरे कभीले की लड़कियां जीत के ले आता था या उस कभीले को मार के वापस लोटता था तो जशन मनाता था ये भी नाटक था है वो सब के सामने प्रदर्शित कर रहा है अपने आपको अभी व्यक्त कर रहा है कोई भी इंशान अपने आप में हर समय अभिनेता होता है अलग अलग भूमिकाओं में अलग अलग अभिव्यक्त करने की ये नाटक में भी अभिव्यक्त होती है पूरी कलात्मक्ता के साथ होती है पूरी रचनात्मक्ता के साथ होती है वो क्रियेटिविटी जब दर्शक तक पहुंचती है और दर्शक उसे रिसीव कर लेता है तब ये प्रक्रिया नाटक की पूरी होती है लिए मनजन और दर्शको के दुआरा उनको ग्रहन करना इस प्रक्रिया में तक निर्देशक की जो वह है वो अलग है वो इससे इस तरह से विज्युलाइज करके इस तरह सिंट से डीजाइन करके पेश करता ह। कि जो अभिनेता के माध्यम से या जो इस स्क्रिप्ट में है उसकी जो उसका जो कथ्य है उसको वो दर्शकों तक बेहतर तरीखे से पहुंचा से नाटक बागी सब के बगहर हो सकता है लेकिन अभिनेता और दर्शक इन दो की गैर मौजूद्गी में नाटक नहीं हो सकता यह मौज कर आटक शडर।